नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपको अपने दोस्तों नंदन और आप देख रहे हैं CNDCY नंदन दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको 355 एंपेर और 12 वोल्ट 2 एंपेर एक ही ट्रांसफर्मर के अंदर आप कैसे बनाएंगे आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला ह चाते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहें इस वीडियो को अंते तक देखें मैं अशा करता हूं किस वीडियो के अंतक आपको सारी जैंकारी मिल चाहिए क arisesир can yeah तो जैसा की देख सकते हैं यह 35, 0, 35 इसे भी मैं 5 A के अंदर बानाने वाला हूँ और 0, 12, 2 A एक ही ट्रांसफर्मर के अंदर होगी तो सबसे पहले प्राइमरी के लिए 0 और 240 के उपर हम लुप निकालते हैं वो इसलिए कि 200 के आप्रोक्स वोल्टेज हो या फिर 200 तक हो तो यह ट्रांसफर्मर काफी अची तरीके से काम करेगी तो इसलिए 0, 240 के उपर प्राइमरी की लुप निकालेंगे सकेंडरी में पहले 35, 0,35 की वाइंड कर लेंगे और इसके बाद हम 0,12 की वाइंड इसकी उपर कर लेंगे जो की सरफ 2 अमपेर की है तो इस ट्रांसफर्मर को जो हम बताएंगे इसके लिए जो हम कोड यू inge वो लेंगे चार नमबर की कोर होगी चार नमबर की कोर होगी और इसका दो इंच स्ट्रैक होगा ठीक है चार नमबर की कोर और दो इंच स्ट्रैक जैसा कि आप सब को पता है कि किसी भी ट्रांसफर्मर की ट्रांस को निकालने के लिए सबसे पहले हमें TP भी निकालनी होती है तो जैसा कि यह 4 नंबर की core की जो बीच वाली पटी है इसकी चौड़ाई जो होती है वो हती है 1.5 इंच की ठीक है तो सबसे पहले हम इसकी core की बीच वाली पटी की चौड़ाई यानि की 1.5 लिखेंगे और इसे गुना करेंगे यह 2 इंच स्ट्रैक के साथ इस्ट्रैक क्या होती है यह मैं आपको बताऊँ यह बाबिन की साइज होती है बेसिकली तो जैसे यह ट्रांसफर्मर के अंदर देख रहे है quantity of core आप कितनी core डालेंगे तो core इसके अंदर हम 2 इंच डालेंगे 4 नंबर की core तो सबसे पहले core की बीच वाली पट्टी की चौड़ाई हमने 1.5 इंच लिख दी और इसे गुना करेंगे स्ट्रैक के साथ 2 इंच के साथ ठीक है तो चली हम इसे गुना कर लेते हैं तो सबसे पहले 1.5 को हम गुना करेंगे इस 2 इंच स्ट्रैक के साथ तो यहाँ पर हमें result मिली 3 ठीक है तो जैसा कि मैंने आप सब को कई सारे वीडियो के अंदर बताया हुआ अगर आप पहली बार हमारे इस वीडियो पर विजिट कर रहे है तो जो अच्छी quality की core होती है या फिर उसके अंदर जंग लगी गए तो सारी process सेम होगी 7.5 की जगा आप 8 लिक कर बाकी calculation करेंगे तो इस 7.5 में भागा देंगे इन दोनों को गुना करके जो हमारे result 3 आई है इसके साथ तो चलिए हम इसे 7.5 में 7.5 में भाग दे देंगे 3 के साथ तो हमें यहाँ पर result मिली 2.5 2.5 तो यह 2.5 क्या हुई यह हुई हमारी TPB यानि कि टरंस पर वोल्ट यानि इस बबिन साइज के अंदर हमें 2.5 टरं देंगे तो 1 वोल्ट ड्रॉब भी करेगी और वापिस से 2.5 टरं देंगे तो हमारी एक वोल्ट बाहर भी वापिस आ जाएगे तो यहाँ पर 240 वोल्ट के लिए हमें कितनी टरं देंगी होगी तो सबसे पहले 240 को हम गुना करेंगे 2.5 के साथ तो जो हमें result मिलेगा उससे हम primary के अंदर wind करेंगे तो यहाँ पर 240 इसे हम गुना करेंगे 2.5 के साथ तो हमें यहाँ पर result मिला 600 तो यहाँ पर 600 turns अगर आप देते हैं तो आपकी primary की winding complete हो जाएगी अब बची बात secondary के अंदर अब secondary के लिए 35 वोल्ट के लिए हमें कितनी turn देनी होगी तो फिर से 35 को हम गुना करेंगे इस 2.5 के साथ तो 35 गुने 2.5 2.5 तो हमें यहाँ पर result आई 87.5 इसे हम 88 भी माल लेते हैं इसमें अगर इसमें कुछ percentage increase करना होता है चाहिए वो 5% आप increase करें तो आपकी जो result है वो बहतर आईगी क्योंकि डायोड का भी कुछ resistance होता है वायर का भी कुछ resistance होता है तो यहाँ पर कुछ turns और transformer का कुछ losses भी होता है तो इसलिए यहाँ पर 5% आप्रोक्स हम increase करते हैं तो यह 87 जो है इससे हम यहाँ पर 91 turn अगर हम दे देते हैं तो यहाँ से winding स्टार्ट करेंगे जिरो से 91 के उपर हम पहली लूप निकाल लेंगे और फिर से 91 के उपर हम दूसरी लूप निकाल देंगे तो हमारी 35 यहाँ पर complete हो जाएगी अब यहाँ पर 12 के लिए तो यहाँ पर 12 को हम गुना करेंगे 2.5 के साथ तो हमें यहाँ पर result मिला 30 30 तो 30 की जगा पर हम 34 turn अगर दे देते हैं कुछ percentage increase करते हुए तो हमारी 12 वोल्ट भी यहाँ पर काफी अची तरीके से निकल जाएगी तो सबसे पहले 600 turn लगाएंगे primary की फिर secondary के अंदर 35-0-35 के लिए 91 प्लस 91 turn लगाएंगे और फिर उसे 0 और 12 के लिए हम 34 turn देंगे तो हमारी यह transformer काफी अची तरीके से complete हो जाएगी अब इसमें हम wire gauge कौन सा इस्तमाल करेंगे तो दोसों इसके अंदर जो हम wire gauge यूज करने वाले हैं primary के अंदर जो हम SWG use करेंगे वो हम करेंगे यहां पर 24 नमबर की wire होगी और secondary के अंदर 35-0-35 जो 5 ampere के लिए जो हम wire gauge use करेंगे वो यूज करेंगे 18 number और 2 ampere के लिए जो हम SWG use करेंगे यानि कि 12 volt के लिए जो wire gauge use करेंगे वो यहां पर करेंगे 20 number ठीक है तो primary में इस coil की winding के लिए 24 नमर की तायर होगी 35-0-35 के लिए 18 नमर की तायर होगी और 0-12 के लिए 20 नमर की wire होगी दोस्तों अगर आपके मन में ये confusion आ रहा है कि wire gaze की selection आप क्या से करते हैं तो भाई साब इसकी एक जटिल पर करिया है इसका एक calculation होता है जिसे की आप YouTube पे ऐसे नहीं समझ पाएंगे तो इसके लिए आप अगर इसे सीखना चाते हैं transformer designing, stabilizer winding या फिर आप refrigerator का काम सीखना चाते हैं तो आपको इसके लिए हमारा institute जोईन करना परेगा हमारा institute दर्भंगा बिहार के अंदर है रहने की शुबिधा मिलती है बात कर सकते हैं और आप हमारे institute को जोईन कर सकते हैं तो दोस्तो अगर इस data के according अगर आप इस transformer को बनाएंगे तो ये काफी अच्छी तरीके से काम करेगी तो दोस्तो मैं उमीद करता हूँ कि हमारी ये बनाई वीडियो आपको पसंद आई